Hello everyone, welcome to the student channel. और N T P C C B T one का आंसर की आ चुका है और सभी लोगों ने, मुझे लगता है कि सभी लोगों ने देख लिया होगा। दो दिन हो चुके हैं और सभी लोगों ने अपने अपने raw marks जो है कैलकुलेट कर लिया होगा, कितना सही है उनका, कितना गलत है। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि एन टी पी सी जो सी बी टी वन हुआ है उसका जो है आंसर की आने के बाद जो है उसका expected cut off कितना हो सकता है। देखिए, मैं कट ऑफ के बारे में ज़्यादा उतना किसी कभी मैं बात नहीं करता हूँ, मैं बस एक एजम्पशन मैं अपना बता सकता हूँ कि इतने नंबर अगर आपके आए हैं तो आपको सी बी टी टू के लिए पढ़ना चाहिए। हो सकता है आपका सिलेक्शन मतलब एक आध दो नंबर से रह भी जाए या फिर हो सकता है कि मतलब आपका सिलेक्शन हो जाए, लेकिन अगर आपका सिलेक्शन सी बी टी टू के लिए हो जाता है और आपने पढ़ाई नहीं किया है तो फिर आपको जो है दोबारा एक बार किस्मत मौका देगी और जो है आप उसमें फिर से चूक जाएंगे, क्योंकि आपके पास समय बहुत कम रहेगा। तो मैं बस एक एज्यूम कर सकता हूँ कि इतने नंबर के ऊपर जो है लोगों को सी बी टी टू के लिए प्रिपरेशन करना चाहिए। मैं एकदम एग्जैक्ट कोई कट ऑफ नहीं बता रहा हूँ कि हाँ इतने से ऊपर वालों का हंड्रेड परसेंट जो है सी बी टी टू में हो ही जाएगा। मैं एक अनुमान लगा सकता हूँ कि इतने नंबर से ऊपर जो है आप लोगों को सी बी टी टू के लिए तैयारी ज़रूर कर देनी चाहिए। देखिए, दो दिन से जो जितना भी आंसर की आया है, सभी लोगों ने पोल कहीं कहीं जो यूट्यूब पे या फिर जो है कहीं भी साइट पे या फिर यूट्यूब चैनल पे या फिर गूगल पोल्स पे जो है उन लोगों ने अपना अपना रिव्यू पोस्ट किया है, कितने किसके नंबर आए हैं और कितने गलत हैं उन लोगों के। इस आधार पे मैंने दो दिन पूरा देखा है, क्योंकि इसीलिए मैं तुरंत जो है वीडियो नहीं बना रहा था। सोचा कम से कम एक दो दिन बीत जाए, सभी लोग अपना अपना देख लें और सभी लोग को एग्जैक्ट अपना नंबर पता चल जाए, तो उसके बाद जो है कट ऑफ पे रिलेटेड जो है वीडियो बनाया जाएगा। तो दो दिन का जितना भी analysis है उसके आधार पे मेरा यही कहना है कि जब मैं पिछला वीडियो बनाया था कट ऑफ को लेकर के, अभी जस्ट एक महीने पहले मैंने जो वीडियो बनाया था, तो उसमें मैंने बताया था कि कम से कम जो है जो पचपन या साठ से ऊपर जो है नंबर पाए हुए हैं, पचपन से ऊपर या पचास से ऊपर, उनको जो है सी बी टी टू की प्रिपरेशन करते रहनी चाहिए। लेकिन सेम जो है आज भी मैं देख रहा हूँ बहुत से चैनल पे जो है यही इसी के इर्द गिर्द जो है चीज़ें बताई जा रही हैं, जो मैंने एक महीने पहले वीडियो में बताया हुआ था कि कम से कम इतना अगर आपका आया है तो आपको प्रिपरेशन करना चाहिए। बाकी बहुत से लोग कहते हैं कि सत्तर प्लस जाएगा, अस्सी प्लस जाएगा, पचहत्तर प्लस जाएगा, तो इन सब चीज़ों बातों पे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है अगर पैंसठ ही चला जाए तो क्या होगा, पाँच नंबर जो कम पाए हुए हैं सत्तर से, वो लोग चूक जाएंगे, सोचेंगे कि उनका नहीं होगा, तो, तो इस बात पर ध्यान नहीं देना है। ओवरऑल देखिए कट ऑफ जो है बहुत चीज़ों फैक्टर पे मतलब जो है डिपेंड करता है। सबसे पहला जो इसमें है कि आपका जोन कौन सा है और वहाँ पे वैकेंसी कैसी है और वहाँ पे नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने हैं, ये सब चीज़ों पे, और एग्ज़ाम का लेवल कैसा था उस दिन जिस दिन आपने पर्टिकुलर दिन एग्ज़ाम दिया है। और सबसे बड़ा इसमें फैक्टर रोल करता है वो है नॉर्मलाइजेशन। नॉर्मलाइजेशन कभी-कभी जो है जो कठिन होता है तो उनका तो ज़्यादा नंबर बढ़ता ही है, लेकिन कभी-कभी बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड नंबर बढ़ जाते हैं। जैसे कि मान ले मान लेता हूँ कभी-कभी बीस बीस नंबर बढ़ जाते हैं, पच्चीस पच्चीस नंबर। मुझे लगता है कि पच्चीस पच्चीस नंबर बढ़ जाना एक एक सेट में वो थोड़ा सा वाजिब नहीं होता, क्योंकि 25 नंबर एक पूरा एक पर्टिकुलर सेक्शन होता है। अगर आप जीके का पर्टिकुलर सेक्शन अगर छोड़ भी देते हैं और उतने नंबर आपके नॉर्मलाइजेशन से बढ़ जाते हैं तो देखिए कितना बड़ा फ़ायदा हो जाता है। तो देखिए जिस जिस तरह से इस बार नॉर्मलाइजेशन होगा, मुझे लगता है कि दस पंद्रह नंबर के के मैक्स से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और मैक्सिमम जो है मिनिमम कम से कम चार पाँच नंबर तो लोगों का बढ़ेगा बढ़ेगा। तो जितना भी आपका raw marks आया है, मैं एक तरह से एक कॉमन जो एवरेज में बता रहा हूँ, अगर आपके नंबर जो है पचपन या साठ के आसपास में है, पचपन प्लस है, तो आपको ज़रूर जो है सी बी टी टू के लिए पढ़ाई शुरू कर देनी चाहिए। लेकिन उसमें कई लोग जो हैं सत्तर से प्लस स्कोर है उनका, तो वो लोग तो कर ही रहे होंगे, उनको पता होगा कि वो, क्योंकि सत्तर प्लस नंबर लाने वाले लोग जेनुइनली जो है मेहनत कर रहे थे। और मैं पहले से भी कहता आ रहा हूँ, N T P C C B T one के लिए कोई ये नहीं कह सकता कि समय बहुत कम मिला था, बहुत ज़्यादा समय मिला था। इतना ज़्यादा समय तो मुझे नहीं लगता किसी एग्जाम के लिए मिला हो फॉर्म भरने के बाद का, क्योंकि पूरा जो है बीच में जो कोरोना टाइम था, दो साल तक पेपर बिल्कुल नहीं हो पाए थे। तो उस समय अगर आप जिनके घर में थोड़ा सा कोई प्रॉब्लम रही होगी हेल्थ इशू का, उनको छोड़ करके अगर देखा जाए तो आपके पास पढ़ने के लिए समय जो है बहुत ज़्यादा पर्याप्त समय था और कोई भी सेवाएं बंद नहीं थी। जैसे मान लीजिए कोचिंग बंद था तो क्या हुआ, लेकिन यूट्यूब पे हो गया या फिर आपके स्टडी मटेरियल सब आपके पास अवेलेबल थे, तो कोई ऐसा बहाना नहीं दे सकता कि मेरी ये प्रॉब्लम थी और मैं पढ़ नहीं पाया। और जो लोग पचास नंबर से भी कम स्कोर किए हैं तो या तो उनमें वही हो सकते हैं जिनका पहला अटैम्प्ट हो, जिन्होंने सीरियस नहीं लिया हो, या फिर कुछ लोग तुक्का बहुत ज़्यादा मारते हैं। कई लोगों को मैंने जो है कमेंट सेक्शन में देखा है कि अस्सी पचासी क्वेश्चन करे हैं, उनमें करीब करीब पच्चीस क्वेश्चन गलत हो गए या तीस तीस क्वेश्चन गलत हो गए उनके। तो जाहिर सी बात है अगर आप अस्सी किए, अगर आपके तीस क्वेश्चन गलत हो जाएंगे तो पचास नंबर से सीधे आपका दस नंबर और चालीस नंबर नंबर आएंगे, तो उस अस्सी अटैम्प्ट का मतलब कोई बनता नहीं है। और आपने जाहिर सी बात है कि उसमें गेस ही किया है। अस्सी में अगर जो आपके तीस गलत हुए हैं, पचास सही हुए हैं, तो जो पचास सही हुए हैं उसमें भी आपके कम से कम दस बारह तुक्के थे तभी वो सही हुए हैं। तो इस तरह से आपका सिलेक्शन होना थोड़ा सा बहुत मुश्किल है, क्योंकि सी बी टी टू अब पहले सी बी टी वन जैसा नहीं रहेगा। तो जितने लोगों के नंबर मैं फाइनली मतलब बता दे रहा हूँ कि कम से कम जो है अगर पचपन प्लस आपके स्कोर हैं कम से कम, तो आपको सी बी टी टू के लिए ज़रूर जाना चाहिए। जैसे कई जोन ऐसे हैं जो दूर के क्षेत्र हैं, जैसे मान लीजिए जम्मू कश्मीर का जोन है या फिर पूर्व नॉर्थ ईस्ट के जो जोन है, उसमें क्या होता है कि वो एरिया बहुत दूर होता है और वहाँ पे वैकेंसी कम होती है और वहाँ पे स्टूडेंट भी जाना पसंद ज़्यादा नहीं करते, मतलब बहुत दूर रहता है। तो जाहिर सी बात है वहाँ के कट ऑफ में थोड़ा सा चेंजेज आता है। लेकिन जो जहाँ क्राउडेड एरिया है और वहाँ पे वैकेंसी भी कम है तो वहाँ जाहिर सी बात है कट ऑफ ज़्यादा होने वाला है, क्योंकि वैकेंसी भी कम है और वो शहर भी अच्छा है, जहाँ जैसे चंडीगढ़ जोन हो गया और भोपाल है और ये सब जगह है, वहाँ पे क्या है कि आपका जगह भी अच्छा है और अगर वैकेंसी कम है तो वहाँ कट ऑफ थोड़ा बहुत वेरी करता है, ज़्यादा जाता है। और इलाहाबाद जोन तो आप लोग सबसे हाईलाइटेड है, सब लोग जानते ही हैं, वैकेंसी भी ज़्यादा रहती है, लेकिन वहाँ पे जो है कैंडिडेट इतने ज़्यादा रहते हैं कि अच्छे कैंडिडेट भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा रहते हैं। इलाहाबाद में प्रिपरेशन भी होती है, तो जो लोग वहीं प्रिपरेशन करते हैं सोचते हैं यहीं से भर दिया जाए, तो इसलिए जो है वहाँ का भी कट ऑफ थोड़ा थोड़ा बढ़ के जाता है। तो एवरेज मैं कहूँ कि पचपन प्लस अगर आपका है तो आप सी बी टी टू के लिए जाइए। जिनका सत्तर प्लस स्कोर है वो बहुत अच्छा कर रहे हैं, उनको अपनी पढ़ाई की स्ट्रेटजी में थोड़ा बहुत चेंजेस नहीं करना है और वो लोग टेस्ट पेपर और ये सब देते रहें, वो बहुत अच्छा कर रहे हैं और धीरे धीरे जो है वो सी बी टी टू में भी अच्छा कर ले जाएंगे। लेकिन जिनका स्कोर पचपन प्लस है और सत्तर से कम है वो सी बी टी टू के लिए उनको मेहनत करने की ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि पहले ही जो है सी बी टी वन के पेपर में उनका स्कोर बहुत कम है। देखा जाए सिलेक्शन के हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ, सी बी टी वन का क्वालिफाई होने से आपका सिलेक्शन नहीं होगा, आपको सी बी टी टू भी क्लियर करना पड़ेगा और उसके लिए आपको जो है कम से कम अगर आप पिछले साल जो सोलह में वैकेंसी आई थी उस समय अगर फाइनल मेरिट लिस्ट को आप देखेंगे तो कोई ऐसा जोन नहीं है जिसमें लगता है कि आ, मतलब मैक्सिमम जो है सत्तर परसेंट से ऊपर वाले स्कोर को ही जो है सिलेक्शन मिला है। तो इस बार कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, पिछले जैसा नहीं है, इस बार बहुत से ज़्यादा फॉर्म पड़े हुए हैं और सीरियस कैंडिडेट भी इस बार ज़्यादा है, क्योंकि जॉब कोई क्लियर नहीं हो पाया है और मैक्सिमम स्टूडेंट जो हैं वो जॉब चाहते ही हैं और रेलवे में भी बहुत से लोग फॉर्म भरे हुए हैं, चाहे जो ग्रुप डी में ज्वाइनिंग भी हो गया वो भी लोग जो है चाहते हैं कि जाहिर सी बात है ग्रुप डी में रहना कोई पसंद नहीं करता है और वो एनटीपीसी में जाना चाहता है, तो वो लोग भी फिर से भरे हुए हैं। तो उनका उनके पास एक्सपीरियंस भी एग्जाम देने का, वो सेलेक्टेड हो भी चुके हैं। और पेपर में वेरिएशन को लेकर मत रखिए कि ग्रुप डी का पेपर थोड़ा सा आसान रहता है, सब में लेवल जो है एक जैसा ही रहता है। जैसे ग्रुप डी का पेपर हो गया, एलपी का पेपर हो गया, एनटीपीसी का जो पेपर है, आरआरबी का, इन सब में पेपर में वेरिएशन कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं रहते हैं। तो जो ग्रुप डी में अच्छा स्कोर किया, जाहिर सी बात है एनटीपीसी में अगर उसने मेहनत कंटिन्यू रखी है तो वो इसमें भी अच्छा स्कोर कर जाएगा। अब बात ये रहती है कि जो लोग कम स्कोर किए हैं, जाहिर सी बात है पचपन से कम है या फिर पचास के आसपास में है, तो उनको बस ये होप रहना चाहिए कि उनका नॉर्मलाइजेशन में स्कोर अच्छा हो जाए, तो वो कम से कम पढ़ते रहिए। हो सकता है अगर मान लीजिए किसी एक आध नंबर से या दो नंबर से अगर आपका रह जाता है एनटीपीसी में, तो आप ग्रुप डी में भी अच्छा स्कोर कर जाएंगे, क्योंकि यही मेहनत आपका ग्रुप डी में दोबारा पछताने का कारण नहीं बनेगी। कम से कम मेहनत बढ़ाए रहेंगे तो उसमें भी उसमें इसमें जो कमी रह गई वो उसमें आपका जो है अच्छा स्कोर हो जाएगा। अब पेपर देखिए कब होता है वो एक रिजल्ट आने के बाद ही पता लग पाएगा। और इसके बाद से मुझे लगता है कि ग्रुप डी का पेपर एनटी रेलवे कराए, और लेकिन एनटीपीसी के लिए कोई ऐसा नहीं है कि ग्रुप डी के पेपर के बाद ही एनटीपीसी का पेपर हो। इसमें पेपर में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, क्योंकि एएलपी का जो पेपर था सी बी टी टू का वो तीन दिन में कंप्लीट हो गया था, तो वो कभी भी जो है तीन दिन या चार दिन का समय जो है वो निकाल सकते हैं कोई भी एग्जाम को मतलब बीच में रोक करके, और उसमें जो है सी बी टी टू करा सकते हैं। और इसमें फाइनल कट ऑफ जो है मुझे लगता है कि पंद्रह बीस दिन के अंदर जो है आ जाना चाहिए। और जितने लोगों का जो अगर लगता है कोई क्वेश्चन डाउट में है, अगर उन्होंने सही किया है और उसको जो है रेलवे ने गलत किया है तो उस पर ऑब्जेक्शन ज़रूर आप लोग कर दीजिएगा, उसका आपको फ़ायदा होगा, क्योंकि एक क्वेश्चन आपका गलत भी कम हो जाएगा और आपका एक क्वेश्चन सही बढ़ जाएगा, तो जाहिर सी बात है एक नंबर से ज़्यादा का इंप्रूवमेंट आपके स्कोर में हो जाएगा। तो नॉर्मलाइजेशन में आपका स्कोर बहुत अच्छा हो, पचपन से प्लस हो जाए, साठ से प्लस चला जाए और आपका सिलेक्शन जो है सी बी टी वन में हो जाए, तो आप लोग जो है सी बी टी टू के लिए लग जाइए। समय मुझे लगता है कि जितना सी बी टी वन में मिला था उससे बहुत कम समय मिल, मिलने वाला है इसमें, और दो दो महीने तो मान के चलिए, दो महीने तो मिल जाएगा आज से लेकर के अगर मैं बात करूँ तो। लेकिन दो महीने में प्रिपरेशन जिनका कम स्कोर है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, जो सत्तर से कम है उनको तो ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। तो दो महीने में आप वो कोई भी दिन जो है आप ऐसे मत वेस्ट करिएगा और प्रिपरेशन अपनी बढ़ा दीजिए। और जो लोग the student के चैनल पर नए हैं आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। और सी बी टी वन के जितने भी पेपर हुए हैं मेरे पास जो है पेपर धीरे धीरे पी डी एफ आ गए हैं, तो वो मैं जितने भी उसमें से अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं जो सी बी टी टू के हिसाब से लिहाज से वो इंपॉर्टेंट हैं, उसको मैं एक एक वीडियो के थ्रू जो है आपको कराता रहूँगा। पूरा पेपर मैं सॉल्व नहीं कराऊँगा क्योंकि हर एक पेपर में सौ सौ क्वेश्चन है, तो उसको सॉल्व कराना और आपके लिए देखना भी पॉसिबल नहीं है। आप अपने पास पीडीएफ रखिए, उसको सॉल्व करिए, लेकिन मैं हर एक पेपर में कम से कम दस क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन जो अच्छे होते हैं, जो मैथ के लेवल के हैं या फिर रीजनिंग के हैं और कुछ की पॉइंट हैं जि, जिस क्वेश्चन में यूज हो रहा है, जिसका यूज करके उसको सॉल्व किया जा सकता है जल्दी से जल्दी, वैसे क्वेश्चनों को मैं एक सीरीज लेकर के जल्दी ही मैं सॉल्व करूँगा। एक एक पेपर मैं धीरे धीरे सॉल्व कर रहा हूँ, तो जो जो क्वेश्चन अच्छे हैं उसको मैं आपके सामने लेकर के आऊँगा। तो जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और आप लोग चाहें तो कोई भी आपका डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या फिर the student के Instagram आईडी पे वहाँ पे आप मैसेज कर सकते हैं। आईडी है at the rate the student dot study. और इसके टेलीग्राम ग्रुप से भी आप जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम का आईडी है the student official नाम से है, आप टेलीग्राम से वहाँ से जुड़ जाइए। Thank you, all the best.